हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम फिर से 28 दिसंबर को जो आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे उनके सॉल्यूशंस करेंगे। तो दोस्तों, जो आपके कुछ क्वेश्चंस रह गए थे या बाद में मिले, वो जो क्वेश्चन बचे हुए हैं आज हम उनके सॉल्यूशंस करेंगे कि आपके और कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके cdp में पूछे गए थे। तो दोस्तों, आपका क्वेश्चन पूछा गया था, वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को पाठ प्रदान करने की प्रभावशाली तकनीक है? तो आपका इसका ऑप्शन जो करेक्ट होएगा वो होगा थर्ड। समस्या को हल करने के दौरान अगर बच्चे किसी बिंदु पर अटक जाएं तो उस समय संकेत और इशारे देना। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विकास की कौन सी अवस्था तनाव एवं तूफान की अवस्था कही जाती है? तो आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, किशोरावस्था। आपका तीसरा क्वेश्चन पूछा गया था, चॉम्स्की के अनुसार भाषा प्राप्त करने की एक सहज क्षमता हमारे विशिष्ट मानव जैविक विरासत का परिणाम है, जिसे कहा जाता है। तो आपका इसका ऑप्शन जो करेक्ट होएगा वो होगा सेकेंड, भाषा अधिग्रहण डिवाइस। आपको अगर ये वीडियोस अच्छे लगे तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आपको इस यूट्यूब चैनल पर डेली होने वाले पेपर्स के एनालिसिस आपको उसी दिन प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, तो आप देख लीजिए और कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे 28 दिसंबर को, जिसके वीडियो मैंने ऑलरेडी उसी दिन आपके लिए अपलोड कर दिए थे मेरे यूट्यूब चैनल पर। और जो क्वेश्चंस रह गए थे उन्हें मैं अभी करा रही हूँ, या जो मुझे और मिलते रहेंगे उन्हें मैं आपके लिए वीडियो बनाकर प्रोवाइड करती रहूँगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सी तकनीक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की गुणवत्ता को नहीं बढ़ाएगी? तो आपका इसका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बच्चों को विविध तरीके से नामीकरण करके। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, लॉरेंस कोलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास के किस स्तर पर व्यक्ति यह तर्क करते हैं कि मानवाधिकार व न्याय सबसे जरूरी है, भले ही वह सामाजिक कानून के खिलाफ हो? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिविन्यास। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर बहुसंवेदनीय उपागम के इस्तेमाल को प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि? तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, यह अधिगम को और अधिक प्रभावशाली बनाता है। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सामूहिक एकालाप की अवधारणा किसके द्वारा दी गई? तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जीन पियाजे। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक शिक्षक को अपने छात्रों में डैश की भावना पैदा करनी चाहिए। तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जुड़ाव। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विद्यार्थियों में समालोचनात्मक या गहन चिंतन का आकलन किस प्रकार किया जा सकता है? तो आपका इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उनके विवेचनात्मक कौशलों के विश्लेषण द्वारा। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, वाइगोत्स्की के अनुसार जेडपीडी से तात्पर्य है। तो आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, माता पिता से सहयोग का लाभ। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रगतिशील डैश करती है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, विविधताओं का सम्मान। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 इसकी समझ से प्राप्त होती है। तो आपका इसका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रचनावाद। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, चार साल की बच्ची सौम्या सड़क पर दौड़ती हुई फिसल कर यह कहकर रोने लगी कि सड़क ने मुझे चोट पहुंचाई। उसकी सोच पूर्व बाल्यावस्था में डैश की प्रवृत्ति से जुड़ी हो सकती है। तो आपका थर्टीन का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, जीववाद। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से बच्चों के प्राथमिक समाजीकरण की संस्था कौन सी है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, परिवार। आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भाषा व संज्ञानात्मक विकास के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आपका इसका ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, भाषा की संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका है। तो दोस्तों मुझे ये फिफ्टीन क्वेश्चन मिले हैं जो उस दिन पूछे गए थे। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आपको इस यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे, तो प्लीज़ आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैं आपको सभी शिफ्टों के एनालिसिस आपको उसी दिन प्रोवाइड करती रहूँगी और साथ में जो क्वेश्चन मुझे बाद में मिलते रहेंगे मैं वो भी आपको डे बाय डे प्रोवाइड करते हुए चलूँगी। Thank you for watching the videos. Please subscribe this YouTube channel and दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा।